नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। सबसे पहले तो मैं आप सभी को दिखाना चाहूंगा, इस प्रकार मेरे हाथ में रखे हुए ये बीज को देख लीजिए, चमत्कारों से भरा हुआ है ये बीज। और ये बीज आपको मैं जो दिखा रहा हूं ये बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएंगे। अगर आप गांव में रहते हैं तो एक पौधा है, उनका ये बीज है चमत्कारों से भरा हुआ। आज मैं आप लोगों को इन्हीं का दिव्य एवं चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा और इसका आयुर्वेदिक लाभ भी बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखना, आज जरा से भी वीडियो को मिस मत करना, क्योंकि आज के जो जानकारी है बहुत ही सुंदर है। आज के जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। अगर आप जो है आज की वीडियो मिस कर देते हैं, कम से कम अपना पांच से सात मिनट का बहुमूल्य समय नहीं देते, तो इसमें आपको ही नुकसान होगा, क्योंकि दर्शकों को कोई भी जो जानकारी होती व्यर्थ नहीं जाती, अभी नहीं तो वह जानकारी आगे बाद में चल करके काम आता है। सबसे पहले तो ये बीज देख लीजिए, कुछ इस प्रकार से बीज हैं। फिर मैं आप लोगों को बाद में इसके पौधे की पहचान कराऊंगा। मेरे हाथ में रखे कुछ इस प्रकार से बीज हैं। बहुत से लोगों को ये बीज देख करके समझ में आ गया होगा। इसको रगड़ने से इसमें आग जैसा तिपन आ जाता है, अर्थात इसमें आग जैसा जो गर्मी होती है वो आ जाती है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। इसमें एक प्रकार के आ, कहा जाए घर्षण करने से एक प्रकार के गर्मी आ जाती है और किसी को टच कराते हैं, बचपन में काफी इनसे खेले भी हैं। तो ये जो चमत्कारों से क्यों भरे हैं, इसके अंदर में कौन कौन सी चमत्कारिक गुण पाई जाती, कौन से आयुर्वेदिक प्रयोग पाए जाते हैं, धार्मिक इसका लाभ क्या है, इसे क्या प्रयोग में लाए जाते हैं, सारे जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को, सारे दर्शकों को विस्तार से बताऊंगा। सर्वप्रथम तो हमें गर्व होना चाहिए कि भारत भूमि में आज भी हमारे घरों के आसपास में इस प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं जो कि हमारे लिए काफी कीमती हैं। ये चमत्कारों से भरे हुए हैं, लेकिन जानकारी के अभाव में या यूं कहूं तो कोई लोग सही तरीके से हमें दिशा निर्देश नहीं देते, तो ये पेड़ पौधे केवल हमारे लिए घास फूस ही रह जाते हैं, साधारण पौधे ही रह जाते हैं। और अधिकतर देखा जाए तो मैं जो ये बीज दिखा रहा हूं, ये इसके जो फल होता है, इसके जो एक प्रकार के फल होता है, ये उसी के अंदर में इसका बीज पाए जाते हैं। इसके अंदर में काफी कांटा पाए जाते हैं, इसके फल के अंदर में काफी कांटा पाए जाते हैं, इसके जो पौधे हैं उसके अंदर में भी काफी कांटा होते हैं, कटेला पौधे हैं। और सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा, जिस पौधे में जितना ज्यादा कांटा होती है, जिस पौधे में जितना ज्यादा कटेला होती है, वो बहुत ही ज्यादा आयुर्वेदिक एवं चमत्कारी गुण से भरे होते हैं। क्योंकि आप सभी दर्शकों को जरूर पता होगा जो गुलाब की फूल है कितना खूबसूरत होते हैं, कितने अच्छे होते हैं और इसे प्राप्त करने के लिए कितना कठिन का हमें जो है सामना करना पड़ता है, क्योंकि उनके आसपास में बहुत सारे कांटा होते हैं। इसी प्रकार ये जो चमत्कारिक पेड़ पौधे होते हैं, इसके अंदर में बहुत ही चमत्कारिक लाभ होते हैं, इसके अंदर में बहुत ही दिव्य गुण होते हैं। इसलिए इसके सुरक्षा करने के लिए आसपास में बहुत सारे कांटा होते हैं, ताकि कोई भी व्यक्ति या फिर कोई भी जो जंगली जानवर है या फिर जो पशु है उसे साधारण समझ करके ना खाएं या फिर इसे नुकसान करने से बचें।
तो इसका कौन कौन सा प्रयोग, इसके नाम जान लीजिए। तो सर्वप्रथम इसका नाम है करंज। ध्यान से देखिए, इसे करंज के नाम से जानते हैं, बिहार में इसे करंजवा के नाम से जाना जाता है। कई जगह इसे लता करंज के भी नाम से जानते हैं, इसे तेलुगु में कागू के नाम से जानते हैं। इसका हिंदी नाम पापर भी है। इसे ओरिया में कोनिया के नाम से जानते हैं, इसे ओरिया में कोनिया के नाम से जानते हैं। और ये बीज देख करके पहचान लीजिए, शायद आपको समझ में आ जाएंगे कि इसे आपके यहाँ किस नाम से जाना जाता है। शायद इसका अंग्रेजी नाम हमें पता था, इसका अंग्रेजी नाम है इंडियन बीच, ठीक है, इसका अंग्रेजी नाम है इंडियन बीच। इसे कई जगह आ, प, आ, पोंगम ऑयल ट्री के नाम से जानते हैं, ठीक है, पोंगम ऑयल ट्री के नाम से जानते हैं। अब आइए हम सर्वप्रथम तो इसका आयुर्वेदिक लाभ बताएंगे, फिर इसका हम दिव्य एवं चमत्कारिक प्रयोग बताएंगे और इसका धार्मिक लाभ भी बताएंगे। आयुर्वेदिक चार से पांच इसके लाभ बताऊंगा जो कि आपको आगे चल करके काम आते हैं, क्योंकि आयुर्वेदिक पेड़ पौधे के लाभ सीख जाएंगे तो आप कभी फिर बीमार नहीं पड़ेंगे। यानी पेड़ पौधे से बहुत सारे बीमारियों के स्वतः आप उपचार करा सकते हैं। आप इस प्रकार की जानकारी को सीख करके वैद्य का भी काम कर सकते हैं, लोगों को भला कर सकते हैं, पुण्य प्राप्त कर सकते हैं और आप अपने रोजी रोटी भी निकाल सकते हैं। prachin gyan चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना, इसलिए आप सभी दर्शकों को इस प्रकार ज्ञान भरी जानकारी बताता हूं ताकि आप सभी दर्शकों का कल्याण हो। तो आप हमारे समाज कल्याण में इस प्रकार के जो चल रहे हैं एक प्रकार के कार्यक्रम है, आप इसमें हमें योगदान जरूर दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करें ताकि हम पेड़ पौधे की जानकारी भारत भूमि के हर गांव में, हर कस्बों में, हर शहरों में यूट्यूब चैनल के माध्यम से आम जनता तक पहुंचाने के जो प्रयास करें वो सफल हो। तो सर्वप्रथम इसका जो प्रयोग होता है गंजापन में, ठीक है, गंजापन में इसके जो बीज होता है, इसके बीज इसके बीज से निकला हुआ तेल, ठीक है, इसके बीज से निकला हुआ तेल से अगर गंजापन हिस्से में मालिश किया जाए तो आपके जो झड़े हुए बाल हैं वो पुनः धीरे धीरे उगना शुरू हो जाते हैं। इसमें समय लगता है, चार से पांच महीने का समय लगता है, लेकिन पूरी तरीके से आपके जो झड़े हुए बाल हैं पुनः सर पे आ जाते हैं, क्योंकि आयुर्वेदिक दवा धीरे से काम करते हैं लेकिन हंड्रेड परसेंट कम करते हैं। तो गंजापन दूर करने के लिए इसके जो बीज होता है, इसका दूसरा प्रयोग बता रहा हूँ, इसके जो बीज होता है सरसों का तेल होता है, दोनों को मिला करके भी मालिश करने से गंजे सर पर बाल आते हैं। इसके बाद ये दांत दर्द का रामबाण दवा है। इसके बीज को जला करके भस्म तैयार कर लीजिए। ध्यान से सुनिए, इसके बीज को जला करके भस्म तैयार कर लीजिए और इस भस्म को आपके जिस हिस्से में दांत में दर्द हो रहा है उस हिस्से में लगाइए, तो ये दांत के कीड़े को तत्काल मारता है और किसी भी प्रकार से पारिया के कारण, दांतों में सड़न के कारण, दांतों में बैक्टीरिया के कारण, किसी भी कारणवश अगर आपके दांतों में दर्द बना हुआ है तो वह दर्द जड़ से समाप्त हो जाते हैं।
इसी के साथ दर्शकों, आप में से अधिकतर ऐसे लोग हैं जिसे खांसी की समस्या जरूर आता होगा, ठीक है, जो छोटे बच्चे ने खास करके खांसी अधिक आता है, तो ग्रामीण इलाकों में आज भी इसका प्रयोग कराते हैं। हमारे गुरु भी कहा करते थे एक से तीन ग्राम इसके जो बीज हैं इसके चूर्ण को, अगर आपको भी अस्थमा की समस्या है, लंबे समय से आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही, सांस फूलते हैं, तो एक से तीन ग्राम इसके बीज के चूर्ण को मधु के साथ में मिला करके, मधु किसे बोलते हैं? शहद, जिसे जिसका हम अंग्रेजी नाम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं हनी, ठीक है। तो इसके बीज का चूर्ण और मधुरस ये दोनों को मिला करके चाटने से किसी भी प्रकार की खांसी हो, जैसे कुकुर खांसी है, काली खांसी है, या फिर अस्थमा के संबंधी समस्याएं, अस्थमा की जो बीमारियां हैं, या फिर सांस फूलने वाला जो समस्या है, सारे समस्या ठीक हो जाते हैं। इसका तीन से चार दिन प्रयोग करना होता है। अस्थमा में थोड़ा लंबे समय आपको लगेंगे, लेकिन खांसी में तीन से चार दिन में ये ठीक करा देते हैं। इसके बाद अगर आपको भूख नहीं लगती, आप में से अधिकतर ऐसे लोग हैं जिन्हें भूख नहीं लगते होंगे या फिर पेट में दर्द बना होता है, ध्यान से सुनिए, किसी भी प्रकार के आपके पेट में दर्द हो रहे हो तो इसके एक से दो ग्राम इसके फल, इसके जो फल हैं इसके एक से दो ग्राम इसके फल को आपको भून लेना है, आपको इसे आग में जला लेना है, भून लेना है। और जितने मात्रा में आप इसका चूरन ले रहे हो, जैसे एक दो ग्राम इसकी चूरन ले रहे हो तो एक से दो ग्राम आपको सेंधा नमक लेना है, उतनी ही मात्रा में आपको सेंधा नमक लेना है और इसे मिला करके आपको खाना है, दोनों को मिला करके खाना है। तो किसी भी प्रकार के आपके पेट में दर्द हो रहा है, जैसे कृमि के कारण पेट में दर्द हो रहा है या फिर किसी भी समस्या को के कारण आपके पेट में दर्द हो रहा है, गैस बनते हो, तो बिल्कुल ही आपके पेट में होने वाले दर्द समाप्त हो जाते हैं। तो ये थी इसके कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग। इसके आयुर्वेदिक प्रयोग के अंतर्गत बवासीर, गला का खराश, गठिया की जो दर्द हो रहे हैं वो भी इसी से ठीक होता है। कभी इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा। चलिए अब मैं आप लोगों को इसका धार्मिक प्रयोग बताता हूँ। इसका धार्मिक, हमारे धार्मिक मान्यता में पेड़ पौधे के रिलेटेड जो जितने भी ये, क्योंकि ग्रह को भी संतुलित करने का काम करते हैं, तो पेड़ पौधे की इसके कौन से हिस्से का कौन सी पीड़ा को दूर करने के लिए धार्मिक में इसका महत्व बताए गए हैं। वनस्पति शास्त्र के अनुसार अगर किसी को पीलिया की बीमारी हो या फिर सूर्य संबंधी पीड़ा हो, ध्यान से सुनिए, क्योंकि सूर्य को ग्रहों का राजा कहा जाता है, नवग्रह में जो राजा कहे गए हैं आदित्य भगवान सूर्य, सूर्य नारायण। तो इसके पंचांग से, इसके जो पंचांग होता है इसके पंचांग को, ठीक है, नहाने के पानी में डाल लीजिए, उबाल लीजिए। अब इसके पंचांग को जिसे पीलिया की बीमारी हो या फिर सूर्य पीड़ा सतार हो, सूर्य पीड़ा में चर्मा की बीमारी भी आती है, तो केवल तीन दिन आपको रविवार और बुधवार के दिन में केवल तीन बार आपको नहलाना है। कैसा भी किसी भी प्रकार के चर्म संबंधी बीमारी हो, पीलिया के रोग हुआ, ठीक हो जाते हैं। या फिर आप तीन बुधवार नहला जी, नहला जी, नहला दी, नहला ले, या फिर तीन आपको रविवार नहलाना है। इसके बाद स्थिर ग्रह को जागृत करने के लिए, जैसे कि आपके जो कुंडली में ग्रह स्थिर हो गई हैं, आपके भाग्य साथ नहीं दे रहा, आपके भाग्य चमक नहीं रहे, आपके जो दिन जो रोटी रोजी के एक प्रकार के साधन होते हैं बिल्कुल स्थिर चल रहे हैं, तो आपको करना क्या है, स्थिर ग्रह को मजबूत करने के लिए आपको ये जो देख सकते हैं बीज, इसका बीज का प्रयोग कराना है, ठीक है। इसे किस प्रकार से बीज का प्रयोग कराना है, आपको अंगूठी के भांति या फिर गले में लाकेट के भांति आपको इसे पहनना है। बिल्कुल आप लाकेट के भांति चांदी में मड़वा करके धारण कर सकते हैं, बहुत आसानी से ये बन जाते हैं। तो बहुत ही लाभ देते हैं आपके ग्रह को, जो जो ग्रह आपके कहा जाए आपको नुकसान पहुंचाते हैं या फिर जो ग्रह आपके स्थिर है, जागृत अवस्था में उसे जगाने का काम करते हैं, मजबूती प्रदान करते हैं। ये भी कहा जाता है माला बना करके इसके पहनने से नजर दोष नहीं लगते। आज भी छोटे बच्चे को बहुत जगह आप देखना, छोटे बच्चे को इसके माला बना करके पहनाते हैं, नजर दोष नहीं लगने देते। इसके माला सिद्धियों के लिए भी लोग बनते हैं, जैसे कि जो साधु संत महात्मा लोग हैं, हमने अधिकतर इसके माला पहने हुए तांत्रिक लोगों को ही देखे हैं। तो इसके माला बना करके धारण करने से सिद्धि की प्राप्ति होती है। कभी इसके बारे में बताऊंगा कौन सी सिद्धि की प्राप्ति होती है। इसके बीज घर के वास्तु को भी मजबूत करने का काम करते हैं। इसके बीज को अगर आप अपनी जमीन में या फिर घर में, जैसे आप वास्तु मानते हैं, जो लोग मानते हैं उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि वास्तु घर के मजबूत होते तो हमारे घर में धन दौलत का आगमन भी होता है। तो इसके पांच बीज को लाल कपड़े में बांध करके आप अपने घर के उत्तर दिशा में रखते हैं तो इससे आपके घर के वास्तु मजबूत होते हैं। इसी के साथ आपके घर में धन आगमन का साधन खुलते हैं, आपके घर में तेजी से धन आते हैं, सभी मार्ग से धन आना शुरू होते हैं। आप चाहते हो तो इसके बीज को जमीन में आप अपने घर में दबा करके भी रख सकती हैं, फिर घर के मुख्य द्वार है वहां पे इसके पांच बीज को लाल कपड़े में बांध करके रखते हैं तो ये घर को पूर्ण रूप से सुरक्षा प्रदान करते हैं। आपके घर में वास्तु कमजोर हो उसे प्रबल कर देते हैं, अर्थात आपकी जो वास्तु कमजोर जो आपको नुकसान करें उसे इस प्रकार से प्रबल करेंगे कि आपको फायदा पहुंचाना शुरू कर देते हैं। इसी के साथ ये आपके घर में ऑरा को बढ़ाते हैं, जिससे दूसरे व्यक्ति की बुरी नजर नहीं लगती। चलिए मैं आप लोगों को अब इसका दो गुप्ता प्रयोग बता रहा हूं, शायद ये गुप्ता प्रयोग आपको कोई नहीं बताएंगे। वीडियो में कंटिन्यू बने रहना। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय आयुर्वेद जरूर लिखना, क्योंकि हमें गर्व होना चाहिए कि हमारे भारत भूमि में आज भी इस प्रकार के पेड़ पौधे हैं जो कि हमारे तमाम प्रकार की समस्या को चुटकी में दूर करने में समर्थवान है। लेकिन जानकारी के अभाव में इस प्रकार के पेड़ पौधे की मिलने वाले जो फायदा इसे हम अनजान रह जाते हैं। भारत माता के गर्भ में आज भी इस प्रकार के पेड़ पौधे हैं और हमें गर्व होना चाहिए कि भारत भूमि में ये पेड़ पौधे हमारे लिए अमृत तुल्य है। तो इसका सिद्ध अंजन तैयार किया जाता है। सिद्ध अंजन के मतलब इसके अंजन को लगा करके इसका काजल बनाता है, आप इसे लगा करके देवी देवता एवं दिव्य शक्तियों के दर्शन कर सकते हैं। लाखों वर्ष आप साधना करेंगे, तपस्या करेंगे, फिर भी देवी देवताओं को देखना बहुत ही कष्ट है। कोई भी व्यक्ति देवी देवताओं को देखने के लिए सिद्धियों की प्राप्ति करता है, बहुत ही कठिन तपस्या करना पड़ता है। इसे आप बहुत ही साधारण से आप इनका प्रयोग करके देख सकते हैं। मैं जो जानकारी बता रहा हूँ ये वनस्पति शास्त्र के आधार पे बता रहा हूँ। इसका सिद्ध अंजन तैयार किए जाते हैं। तो इसके बीज का भस्म बनाना होता है। रवि पुष्य नक्षत्र, गुरु पुष्य नक्षत्र, कृतिका नक्षत्र, या फिर होली या फिर दीपावली, या फिर कोई अच्छे बड़े जो दिन है जैसे सूर्य ग्रहण है, चंद्र ग्रहण है, तो इस प्रकार के दिन को शुभ दिन कहे जाते हैं धर्म के दृष्टि से, तांत्रिक के दृष्टि से।
तो इसके बीज का भस्म, ध्यान से सुनिए, इसके बीज का भस्म और काला अंकोल का तेल, ये दोनों को मिला करके नेत्र में काजल की तरह लगाने से आपके घरों के आसपास में रहने वाली दिव्य शक्तियां एवं आकाशचरी, जो आकाश में उड़ने वाली जो दिव्य शक्तियां होती हैं, देवी देवता होती हैं, भूत प्रेत होते हैं, पिशाच होते हैं, फिर बहुत सारे गण आ जाते हैं देवी देवताओं की। इस प्रकार की दिव्य शक्ति को आप अपनी नग्न आंखों से इसका सिद्ध अंजन लगाने के बाद देख सकते हैं। इसका एक और दुर्लभ प्रयोग है, कृतिका नक्षत्र में इसके जड़ को ला करके हाथ में बांधने से आपके शरीर में हाथी जैसा बल आ जाते हैं। बिल्कुल ही अगर आप हाथी से लड़ेंगे तो हाथी को भी कृतिका नक्षत्र के दिन अगर आप इसके जड़ को रख करके लड़ते हैं तो हाथी को भी पटक दोगे, हाथी को हरा दोगे, इतना ज्यादा शरीर में बल प्रदान करते हैं। लेकिन हाँ, आपको कृतिका नक्षत्र का ही चुनाव कर, करना है, क्योंकि अलग-अलग पेड़ पौधे अलग-अलग नक्षत्र में जागृत अवस्था में होते हैं। तो आशा करता हूं कि करंज के बारे में जो दिव्य एवं चमत्कारिक प्रयोग बताए हूं, शायद यह प्रयोग आपके जीवन में मंगलमय एवं कल्याणकारी साबित जरूर होंगे। यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के जानकारी पर समाप्त करता हूं दर्शकों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।